हेलो एवरीवन, तो मैं आयुष आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो nirmala sitharaman यानी कि FM जो है हमारी, उन्होंने अभी रिसेंटली एक स्टेटमेंट जारी किया कि rupee is not weakening but dollar is strengthening. तो इस पे बहुत ज़्यादा मेम्स वायरल हो रहे हैं और इनको ट्रोल किया जा रहा है। तो इसी के बारे में हम लोग जानने वाले हैं कि वित्त मंत्री ने ऐसा क्यों बोला। तो यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है इसमें हम लोग ये जानेंगे कि Rupee फॉल क्यों कर रहा है और डॉलर की वैल्यू क्यों बढ़ रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि हेडलाइन क्या है। तो rupee is not sliding, dollar is strengthening, says FM Nirmala Sitharaman. Finance Minister Nirmala Sitharaman said that the Reserve Bank of India was focused on ensuring that there isn't too much volatility and was not intervening in the market to fix the value of Indian currency. तो ये अभी उन्होंने स्टेटमेंट दिया था जिसमें उन्होंने बोला कि Rupee की जो वैल्यू वो कम नहीं हो रही, बल्कि डॉलर जो है वो, बल्कि जो डॉलर है उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा बढ़ रही है। ठीक है, तो इस पर राहुल गांधी, कांग्रेस के लीडर, उन्होंने कहा कि भूख और पोषण में भारत 121 देशों में 107वें स्थान पे आया। जो हंगर इंडेक्स है उसमें इंडिया की जो रैंक आई है 121 देशों में से 107वें स्थान पर है। अब प्रधानमंत्री और उनके मंत्री कहेंगे भारत में भुखमरी नहीं बढ़ रही है, बल्कि दूसरे देशों में लोगों को भूख ही नहीं लग रही है। तो ये उन्होंने ट्वीट किया था और यहाँ पे बहुत सारे मेम्स भी आप देख सकते हैं, we didn't lose the match, opposite team won. और यहाँ पे एक जूही चावला का ट्वीट है ये 21 अगस्त 2013 का, जो कि बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। The only way the rupee can save itself is by tying a rakhi to the dollar and saying मेरी रक्षा करना, हैप्पी रक्षाबंधन। तो ये बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। और यहाँ पे राघव चड्ढा जो कि आम आदमी पार्टी के नेता है, इन्होंने कहा my economics isn't weak, your is stronger. तो ये सब इसीलिए हो रहा है क्योंकि जो nirmala sitharaman ने अभी स्टेटमेंट दिया कि Rupee की वैल्यू नहीं गिर रही है बल्कि डॉलर जो है वो उसकी स्ट्रेंथ बढ़ रही है। तो अब जैसा पता होगा एक साल पहले डॉलर की वैल्यू जो थी, $1 की वैल्यू अराउंड 70 रुपीज़ चल रही थी, और अब जो डॉलर की वैल्यू चल रही है एक साल बाद वो 82.29 रुपीज़ के अराउंड चल रही है। ठीक है, Rupee बहुत ज़्यादा कमज़ोर हुआ है और जो डॉलर है उसकी वैल्यू बढ़ी है। ये खाली इंडियन करेंसी के अगेंस्ट नहीं है, और भी बहुत सारी करेंसीज है उनके अगेंस्ट भी है। ये हम लोग अभी वीडियो में देखने वाले हैं। तो हुआ क्या actually, opposition parties have been trolling finance minister Nirmala Sitharaman for saying in the United States that the fall in the value of rupee was the result of strengthening of dollar. Rahul Gandhi mockingly said that the government would now claim that India low rank in global hunger index was because people in other countries were no longer feeling hungry. तो ये आपको इसमें सबसे important point तो ये है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स, इसमें इंडिया की रैंक 107 आई है 121 कंट्रीज में से। तो ये आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, और इसमें यही हुआ है कि nirmala sitharaman ने जो कमेंट किया उस पर उनको ट्रोल किया जा रहा है। तो एक्चुअल में है क्या, FM ने जो कहा है dollar is strengthening, so obviously all the other currencies are performing against the strengthening dollar. I am not talking about technicalities, but it is a matter of fact that Indian rupee probably has withstood this dollar rate going up. I think the Indian rupee has performed much better than many other emerging market currency. Responding to a question asked by news agency ANI on the measure of being taken to tackle the slide, she said, the efforts of RBI are more towards seeing that there is not too much volatility. It is not to intervene in the market to fix the value of rupee. Containing the volatility in the only exercise RBI is involved in, and I have said this before that rupee will find its level. तो इसमें इन्होंने यही बोला है कि जो Rupee इतना गिर रहा है, ठीक है, वो डॉलर की वैल्यू बढ़ रही है, डॉलर स्ट्रेंथ हो रहा है इसलिए, बट जो इंडियन करेंसी है उसकी वैल्यू कम नहीं हो रही। और इसको उन्होंने कंपेयर किया है अदर इमर्जिंग मार्केट करेंसी से। आप यूरो से कंपेयर कर लो या फिर आप चाइना की करेंसी से कंपेयर कर लो। अभी हम लोग ये कंपैरिजन भी देखने वाले हैं। और इसमें उन्होंने बोला कि जल्द ही आरबीआई जो भी स्टैंड ले रहा है Rupee को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, Rupee जल्दी अपना एक लेवल फाइंड कर लेगा। अब यहाँ पे is Indian rupee doing better than other currencies, क्या indian rupee जो है जो अदर करेंसीज है उससे बेटर परफॉर्म कर रहा है? तो इसका आंसर है yes it is. While the rupee lost 2.6% against the dollar in September, breaching the psychological mark of 81 and 82, it has been among the more stable currencies in the current environment that has impacted in varying degrees almost all the currencies and economics. Therefore, the Korean won declined about 6% against the dollar in September and the British pound lost almost as much. The Australian dollar declined 4.8% and the Swedish krona and Chinese yuan and Philippine peso fell 4.6%, 4.1%, 4.1% respectively. तो इसमें यही है सीधे से जो indian rupee है उसने 2.6% की वैल्यू लॉस की है अगेंस्ट डॉलर, ठीक है, और जो इसने साइकोलॉजिकल मार्क था 81 82 का वो ब्रीच कर चुका है ऑलरेडी। जो कोरियन करेंसी है वो 6% तक गिरी है डॉलर के अगेंस्ट, और यहाँ पे अगर ऑस्ट्रेलियन डॉलर की बात की जाए तो 4.1% और स्वीडिश करेंसी की बात की जाए 4.6%, चाइनीज युआन फिलिपी पैसों की बात की जाए तो 4.1% रिस्पेक्टिवली दोनों ने वैल्यू अपनी गंवाई है डॉलर के अगेंस्ट। तो इससे अगर हम लोग कंपैरिजन करेंगे तो ये सच है कि Rupee की वैल्यू अभी भी स्ट्रांग है against these currencies, but actual में क्या है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग डॉलर की कंपैरिजन यहाँ पे भी देख सकते हैं, डेप्रिसिएशन कोरियन वॉन 5.97% गिरा है, ग्रेट ब्रिटिश पाउंड Britain pound 5.75%, Swedish krona 4.61%, South African rand 4.09%, Thai baht 3.89%, Malaysian ringgit 3.79%, Japanese yen 3.21%, Singapore dollar 2.86%, Indonesian rupee 2.53 और यूरो जो है 2.42%। तो ये आपका कंपैरिजन है डॉलर का अगेंस्ट अदर करेंसीज, ठीक है। और इंडिया इसमें जो है ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, यूरो ने और अच्छा परफॉर्म किया 2.42 पे ही है वो, ठीक है। तो ये है in terms of 2022 performances as of January 5। तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं ब्रिक्स के नेशन है उनकी क्या परफॉर्मेंस है ये डॉलर और यूरो के अगेंस्ट, ठीक है। जो चाइनीज RMB उसकी वैल्यू चल रही है डॉलर के अगेंस्ट 6.37, यूरो के against 7.2, Russian rouble 76.69, 86.75 respectively. Indian rupee जो था 74.43, 84.19 against euro, South African rand 15.89 और 17.98 अगेंस्ट यूरो, और Brazilian real 5.71 against US dollar और 6.468 अगेंस्ट यूरो। तो ये तो आपका हो गया 2022 का परफॉर्मेंस ब्रिक्स नेशंस का। अब यहाँ पे हम लोग अगर अक्टूबर 4 से कंपेयर करें इसको, तो जो अभी करंटली रेट चल रहे हैं, चाइनीज़ RMB आप देख सकते हैं यूएस डॉलर के अगेंस्ट महंगा हुआ है, बट यूरो की में चाइनीज़ RMB ने अच्छा परफॉर्म किया है। तो अगर आप इसमें कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे रशियन रूबेल ने डॉलर के अगेंस्ट भी अच्छा परफॉर्म किया है और यूरो के अगेंस्ट भी, और ब्राज़ीलियन रियाल ने डॉलर के अगेंस्ट भी और यूरो के अगेंस्ट भी अच्छा परफॉर्म किया है, अदर कंट्रीज को छोड़ दिया। और यूरो में जो है, यूरो में सबने अच्छा परफॉर्म किया है। जो पहले यूरो की वैल्यू चल रही थी, अब जैसे आप indian rupee ले लीजिए, उसकी वैल्यू चल रही थी 84.4 के अराउंड, और अब जो उसकी वैल्यू चल रही है 80.48 के अराउंड चल रही है। तो यूरो के अगेंस्ट तो अदर करेंसीज मजबूत हुई है, ठीक है, बट यूएस डॉलर के अगेंस्ट ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो ये जो हिस्टोरिक डाटा है इसमें यही बताया गया है कि जो यूएस डॉलर है वो डेप्रिशिएट हुआ है। अब अगर हम लोग स्टेटमेंट के ऊपर बात करें तो उस स्टेटमेंट पे मेरा ओपिनियन यही है कि जो डॉलर है, मतलब जो उन्होंने बोला है टेक्निकलिटीज़ उस हिसाब से वो सही है, बट अगर आप देखेंगे तो किसी भी चीज़ की वैल्यू बढ़ेगी तो अपनी वैल्यू घटेगी घटेगी, ठीक है। तो इसमें आप ये नहीं बोल सकते कि डॉलर जो है वो स्ट्रेंथ उसने पकड़ा है। तो ये स्ट्रेंथ डॉलर में इसलिए आई है क्योंकि जो हमारा खुद का करेंसी है वो वीक हुआ है, जो भरोसा गया है वो यूएस की इकोनॉमी पे ज़्यादा गया है, इसलिए यहाँ से लोग पैसा निकाल रहे हैं यहाँ के मार्केट से और वो जा रहे हैं यूएस मार्केट में इन्वेस्ट करने, इसलिए वहाँ पे ये बातें आ रही हैं कि यूएस की इकोनॉमी ज़्यादा मजबूत हुई है, ठीक है। तो यहाँ से सारा पैसा निकल के यूएस की इकोनॉमी में जा रहा है, इसीलिए because वहाँ की इकोनॉमी पे सबको भरोसा है। तो टेक्निकलिटीज़ छोड़ दीजिए जो उनके एग्जैक्ट कहने का मतलब था। रुपी की स्ट्रेंथ को जो है ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा है, ये मेरे हिसाब से सही नहीं है।
Rupee की वैल्यू आप एक साल पहले देख ही सकते हैं, चेक कर सकते हैं, 70 के अराउंड थी और अब 82 के अराउंड है। और ये भी बोला जा रहा है कि इसकी वैल्यू 85 तक जा सकती है जल्दी ही। तो ये जो है हमारी Rupee की वैल्यू बहुत कम कर देगा। तो इसके लिए देखना होगा कि आरबीआई क्या क्या स्टेप्स लेता है और हम लोग जल्दी ही ये बात देखेंगे। तो आपके क्या ओपिनियन है नीचे comment section में ज़रूर मेंशन करें और वीडियो को शेयर करें ताकि और भी लोगों को पता लगे इस बारे में। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। So thank you for watching our video, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में आपको।